Hello friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपसे वीडियो में डिस्कस करूंगा, जब हम अपना घर बनाते हैं और घर में दोस्तों जो हम Soil filling कराते हैं या कुछ लोग साइड भाषा में उसको भरान बोलते हैं, घर का भरान कराते समय हमें ऐसी कौन सी ज़रूरी बातें हैं जो पता होनी चाहिए। इस वीडियो में दोस्तों आपको सारी इंपॉर्टेंट बातें जो कि Soil, Soil filling से रिलेटेड है तो वो मिलने वाली हैं। सो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। और दोस्तों हमारी जो ये सीरीज चल रही है हाउस कंस्ट्रक्शन को लेके, तो उसी सीरीज के न्यू वीडियो है। इससे पहले भी हम और वीडियो डाल चुके हैं चैनल पे, तो जाके प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों वीडियो को हम सीधे इस पॉइंट पे आते हैं। आ, जैसे कि अगर हम बात करें, जब हम अपनी Soil filling करा रहे होते हैं घर की, तो यहाँ पे दोस्तों बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं और कुछ लोग अपना एक अलग समय पे Soil filling कराते हैं और कुछ लोग अलग। जैसे मान लीजिए कि मैंने बहुत से जो ज़्यादातर देखे हैं वो क्या करते हैं कि जो हमारी प्लिंथ बीम तक आप अपना घर जो लेवल कंप्लीट कर लेते हैं, चाहे आप प्लिंथ बीम दे रहे हैं या डीपीसी लेवल तक, तो उसके बाद वो Soil filling कर लेते हैं। एक तो ये इस तरीके से लोग बार करते हैं और कुछ लोग दूसरे ऐसे भी हैं जो क्या करते हैं, पहले छत डालना पसंद करते हैं और उसके बाद ही वो अपने घर में कोई भी तरह की Filling या भरान करते हैं। तो आपको कौन सा तरीका अपनाना चाहिए? देखिए यहाँ पे मैं आपको अगर बताऊँ तो आपको जो पहला वाला था कि आपने प्लिंथ बीम तक बना लिया या डीपीसी लेवल तक बना लिया, फिर आप उसको उसमें Soil filling कर देते हैं। इससे क्या होगा दोस्तों कि आपकी जो Filling है आपको अच्छे से वो बैठ भी पाएगी, साथ ही दोस्तों हमारा जो लेबर है उसको काम करने में भी आसानी होगी। वरना दोस्तों जो जैसे मान लीजिए कि आप अगर छत डालने के बाद Filling करते हैं तो दोस्तों बहुत नीचे हो जाता है वो हमारा। जैसे मान लीजिए किसी का तीन या चार फीट पे प्लिंथ बीम डला हुआ है तो वो काफ़ी नीचे हो जाएगा और लेबर को काम करने में भी आसानी नहीं होगी। और कहीं ना कहीं दोस्तों शटरिंग वटरिंग लगाते हैं तो बल्ली भी हमें ज़्यादा लंबी लगानी पड़ेगी, तो वहाँ पे दोस्तों बल्ली फेल होने के चांसेस भी ज़्यादा हो जाते हैं। तो ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखें। अब दोस्तों अगर मैं Soil filling से रिलेटेड दूसरी बात करें तो जैसे कि बहुत से लोग क्या करते हैं कि Soil, कुछ लोग तो मिट्टी ही भरान करते हैं जो मिट्टी हमारी होती है, और कुछ लोग क्या करते हैं जो हमारा वेस्टेज मटेरियल रहता है, जैसे कि आपकी कोई घर बना है तो उसका टूटा हुआ मटेरियल जो होता है या अदर कोई भी काम आपकी दीवार ईंट रोड़ा जो हमारे होते हैं उसका इस्तेमाल करते हैं। तो आपको क्या करना चाहिए? देखिए यहाँ पे मैं ये जो बताना चाहूँगा, देखिए पहले तो डिपेंड करेगा कि आपकी लोकेशन के ऊपर। जैसे बहुत से लोग शहर में रहते हैं तो शहर में मिट्टी का मिलना बहुत मुश्किल होता है, और कुछ लोग गांव में रहते हैं या गांव से टच में रहते हैं तो कहीं ना कहीं दोस्तों वहाँ पे उनको मिट्टी आसानी से मिल जाती है। तो मेरा जो रिकमेंड रहेगा, पहले तो आप कोशिश करें कि आप मिट्टी का ही भरान कराएं, यानी जो Soil होती है उसी को कोशिश करें कि वही आपके अवेलेबल हो जाए। हो भी की हो, हो भी जाएगी आपकी जो शहर इलाके होते हैं तो थोड़ी महंगी होगी, तो आप कोशिश करें कि आपकी Mitti filling या मिट्टी का जुगाड़ हो जाए। अब दोस्तों, जैसे मान लीजिए कुछ लोग क्या करते हैं कि जो मैंने जैसे बोला कि मटेरियल जो वेस्टेज होता है उसी का इस्तेमाल करते हैं, तो ऐसा नहीं है कि वो गलत होता है, वो भी ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं दोस्तों क्या होता है कि जो सेटलमेंट होता है हमारा वो एकदम इनिशियल समय में या शुरुआती समय में हम उसको अच्छे से बैठाते हैं तो वो प्रॉपर बैठ नहीं पाता और उसमें इन फ्यूचर जो प्रॉब्लम आती है कहीं ना कहीं दोस्तों जो हमारे अंदर के जो वॉइड्स रहते हैं वो खाली रह जाते हैं, तो इसलिए हम दोस्तों उसको रिकमेंड नहीं करते हैं। लेकिन फिर भी अगर आपका मार्केट में नहीं वो अवेलेबल हो पा रही है मिट्टी तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दोस्तों अगर आप बात करें, जैसे मान लीजिए कि आपको अगर मिट्टी ही इस्तेमाल करनी है तो फिर कौन सी मिट्टी आपको अपने भरान के लिए इस्तेमाल करनी है। देखिए जो मिट्टी होती है, ऐसा नहीं है कि आपने कहीं से भी रेतीली मिट्टी ले ली या फिर आपने कहीं चिकनी मिट्टी ले ली, इस तरह की मिट्टी आप बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। आप जो क्ले Soil आती है जो नॉर्मली हमारी खेती बाड़ी में इस्तेमाल होती है, उस तरह की मिट्टी आप अपने घर के भरान के लिए इस्तेमाल करें। रेतीली मत करना, इसमें क्या हुआ वो सही से कंपन नहीं हो पाती है, तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं कि आपको क्ले Soil इस्तेमाल करना है। अगर दोस्तों और मैं बात करूँ तो आपको जो मिट्टी आप कहीं से भी ले रहे हैं, चाहे वो खेत में से ले रहे हैं या फिर कहीं किसी अदर प्लॉट से ले रहे हैं, तो ये ध्यान रखें कि वो मिट्टी आपकी उसमें किसी तरह की पिन्नी वगैरह नहीं होनी चाहिए या हमारी जो घास उगती है, जो घास रहती है वो नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल मतलब फ्री होनी चाहिए, कोई भी ऐसा सॉलिड नहीं होने चाहिए जो हमें दिक्कत करे। नॉर्मली आप चाहे ज़मीन खेत से ले रहे हैं मिट्टी या किसी के प्लॉट से, तो आप साफ़ ही मिट्टी डालें, ठीक है, ये भी आप ज़रूर ध्यान रखें मिट्टी का भरान करते समय। अब दोस्तों दोस्तों जैसे मैंने बोला कि आप अगर अपना Plinth beam आपने कंप्लीट कर लिया और उसके बाद आप अपना मिट्टी भरान कर रहे हैं तो किस तरीके से करनी है। देखिए लेयर वाइज लेयर होती है देखा जाए तो। अब टेक्निकली दोस्तों देखा जाए तो आपको 10 इंची 12 इंची एक बार में भरनी चाहिए, पर ऐसा कोई नहीं करता है। तो फिर भी आप दोस्तों जो नॉर्मली आपको सही तरीका होता है वो आपको एक ही बार में फिल नहीं कर देनी है, ठीक है। कुछ लोग क्या करते हैं, 3 फीट है तो 3 फीट ही एक बार में कर दिया, आप उसको हाफ कर सकते हैं और उसके बाद आपकी जो भी जितने पोर्शन में आपने उसको फिल किया है फिर उसको अच्छे से कंपन कर सकते हैं, पानी छोड़ सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे पानी छोड़ते समय हमें बहुत ध्यान रखना है। जैसे मैंने बोला कि आपको जो आप अगर Plinth beam तक पहले कंप्लीट करने के बाद काम को Filling करते हैं तो उससे हमें एक फ़ायदा ये भी हो जाएगा कि जो हमारे अदर काम होते हैं, जैसे Brick work हो गया तो हम दीवारों की चिनाई करते हैं तो उसकी तराई भी करते हैं, तो कहीं ना कहीं दोस्तों जो हमारा पानी है वो नीचे बैठेगा, दीवार से पीने के बाद जो नीचे आएगा तो कहीं ना कहीं मिट्टी भी हमारी बहुत अच्छे से बैठ जाएगी। तो ये हमें बहुत अच्छा फ़ायदा हो जाता है कि कहीं ना कहीं दोस्तों जो इन, इन फ्यूचर हमें प्रॉब्लम होती है फ़र्श बैठने की, तो वो चीज़ नहीं होगी। तो आप दोस्तों जब Plinth beam तक मिट्टी फिल कर रहे हैं तो उसको हाफ या आधे आधे उसमें हिस्से में बांट लीजिए, तभी आप करें, एक ही बार में मत करना। और उसके बाद जब आप पानी फिल कर लेंगे फिर दूसरी बार करेंगे, उसको अच्छे से कंपन कर लेंगे। और जो नॉर्मली आपका काम होता है साइड पे, चाहे वो आपका Brick work हो रहा है या अदर वर्क हो रहा है, तो हमारा जो भी तराई होगा वो मिट्टी में नीचे ईजिली बैठ पाएगी, तो ये भी प्रॉब्लम नहीं होगी।
अब ये तो हो गया दोस्तों हमारा कि हमें मिट्टी में कब करनी चाहिए। साथ ही दोस्तों आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपको जो पानी छोड़ना है, जैसे बहुत से लोग क्या करते हैं कि छत डल जाती है फिर उसके बाद Mitti filling करते हैं, तो वहाँ पे दोस्तों आपको ये चीज़ ध्यान देनी है कि जो हमारी मिट्टी है वो साथ ही दोस्तों उसमें पानी बहुत अच्छे से छोड़ना है आपको। अब जैसे मान लीजिए आपने कोई कमरा है, उस कमरे में आपने मिट्टी भर दी है, अब आप करने क्या चाह रहे हैं, पानी छोड़ रहे हैं, तो दोस्तों आपको चार पाँच दिन आपको पानी छोड़ के छोड़ देना है उसको, ताकि मिट्टी अच्छे से बैठ पाए। अब दोस्तों वरना क्या होगा, जहाँ जहाँ आपकी मिट्टी बैठेगी तो वहाँ वहाँ आपका क्या होगा, वो थोड़ा बहुत खाली पोर्शन हो जाएगा, तो वहाँ पे आप फिर से एक और मिट्टी भर सकते हैं, अच्छे से कंबल कर सकते हैं। और पानी को आपको ध्यान देना इसमें दोस्तों जो पानी की आ, समय है देने का या पानी कितना देना चाहिए वही बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चार से पाँच दिन तो आपको पानी रखना ही रखना है, और जब वो हार्ड हो जाएगी, हमारी सेट हो जाएगी अच्छे से, तभी उसके बाद आप अपनी फ्लोरिंग का काम करें। अब यहाँ पे दोस्तों पानी का फ़ायदा हमारा ये रहता है कि जितने भी एयर वॉइड्स होते हैं हमारे अंदर की जो खाली गैप रहता है वो हमारा प्रॉपर फिलअप हो जाता है। तो ये चीज़ दोस्तों आपको Filling करते समय ध्यान रखना होता है। अब यहाँ पे जो रिकमेंड मैंने करा था कि आप अपना जो Mitti filling कराते हैं वो आप दोस्तों प्लिंथ बीम के कंप्लीट होने पे ही तभी आप करा लीजिए। छत डलने के बाद या बाद का कोई भी मसला मत रखो, दिक्कत होती है, लेबर भी ज़्यादा लगती है। तो आई होप आपको दोस्तों ये क्लियर हुआ है कि हमें घर में भराल करते समय या Filling कराते समय क्या बात ध्यान रखनी है। इनकेस दोस्तों अगर आपको इसी के रिगार्डिंग कुछ भी डाउट है तो कमेंट में टाइप कर सकते हैं। और दोस्तों बहुत से लोगों के माइंड में डाउट था ये कि हमें अपना जो Soil filling के लिए अगर मिट्टी की जगह दूसरा वेस्टेज मटेरियल इस्तेमाल करते हैं तो क्या वो गलत है। दोस्तों गलत नहीं है, आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये मार्केट पर भी डिपेंड करता है, पर कोशिश करें कि आपकी मिट्टी भी अवेलेबल हो जाए, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी वीडियो लाइक जरूर कर देना। दोस्तों इस सीरीज की जो वीडियोज़ है पहले उनको भी जाके आप जरूर देख लेना और चैनल subscribe जरूर कर लेना दोस्तों, फ्री ऑफ कॉस्ट है, बहुत से लोग करते नहीं है, लाइक भी नहीं करते हैं और कमेंट में बताते भी नहीं कैसे वीडियो, तो आप ज़रूर बताएं। तो thank you for watching my video.